नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। Saudi Today में आपका स्वागत है। खाड़ी देशों के साथ साथ देश और दुनिया की बड़ी खबरें आइए जानते हैं तफसील से, लेकिन उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि रोज़ाना आप खबरों से रूबरू हो सकें। सऊदी अरब हेल्थ डिपार्टमेंट के मुताबिक बीते 24 घंटे में एक बार फिर कोरोना के 176 नए मरीज मिले हैं। वहीं कोरोना से पाँच और लोगों की मौत हो गई है। फिलहाल Kingdom में कुल संक्रमित मरीजों की संख्या तीन लाख चौंसठ हजार नौ सौ उनतीस हो गई है। वहीं मरने वालों की कुल संख्या छः हजार तीन सौ तेईस हो गई है। बीते 24 घंटे में कोरोना से 146 लोग रिकवर हुए हैं। पूरी तरह से रिकवर होने वालों की कुल संख्या अब तीन लाख छप्पन हजार छः सौ सतासी हो गई है। बीते 24 घंटे में रियाद में बासठ, मक्का में चौंतीस और पूर्वी क्षेत्र में बत्तीस नए मामले मिले हैं। संयुक्त अरब अमीरात से एक कोविड 19 मरीज को एयरलिफ्ट करके भारत लाया गया है। यूएई के अजमान में कारोबारी और केरल के मूल निवासी अब्दुल जब्बार चेटियन को एयर एम्बुलेंस के जरिए केरल के कोझिकोड के एस्टर एमआईएमएस अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अजमान में जब्बार के कोविड 19 पॉजिटिव होने का 6 जनवरी को पता लगा था। इसके बाद उनके इलाज के दौरान काफ़ी जटिलताएं उभर कर सामने आई थी। उन्हें निमोनिया और गंभीर एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम की भी समस्या हो गई थी। बताया जा रहा है कि जब्बार पहले कोविड 19 मरीज हैं जिन्हें विदेश से केरल लाकर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जब्बार का परिवार आगे इलाज के लिए उन्हें यूएई से केरल लाना चाहता था। इसके लिए यूएई सरकार और भारत में केरल सरकार से विशेष इजाजत ली गई थी। यूएई प्रवास के मसले पर एक बड़ी अंतर्राष्ट्रीय शिखर बैठक की मेजबानी करने को तैयार है, जिसका आयोजन 18 जनवरी से होगा। यह शिखर सम्मेलन उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और दुबई के शासक his highness Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum के नेतृत्व में आयोजित किया जा रहा है। मॉडर्न तकनीक का उपयोग करते हुए यह पूरी तरह से ऑनलाइन होने जा रहा है। Global forum on migration and development यानी GFMD के इस साल के तेरहवें शिखर सम्मेलन को एंटोनियो विटोरिनो, आर्थिक विकास और सहयोग संगठन के महासचिव एंजल गुरिया, गृह मामलों के यूरोपीय आयुक्त यिल्वा जॉनसन, अफ्रीकी केंद्रीय सामाजिक मामलों के आयुक्त अमीरा अल फादिल और अमेरिकी राज्यों के संगठन के महासचिव लुइस अल्मैग्रो सहित कई वरिष्ठ अंतर्राष्ट्रीय नेता संबोधित करेंगे। सात दिवसीय कार्यक्रम में भाग लेने के लिए पहले से ही दुनिया भर के 1700 से अधिक वरिष्ठ अधिकारियों ने इसमें भाग लेने के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है।
सऊदी अरब के विदेश मंत्री फैजल बिन फरहान अल सऊद ने घोषणा की है कि आने वाले दिनों में वह कतर में अपने दूतावास को फिर से खोल देगा। समाचार एजेंसी सिन्हुआ ने अल अरबिया टीवी के हवाले से बताया है कि अल सऊद ने राजधानी रियाद में अपने जॉर्डन के समकक्ष अयमान सफादी के साथ एक संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान यह घोषणा की। सऊदी मंत्री ने कहा कि जरूरी लॉजिस्टिक गतिविधियां और अन्य प्रक्रियाएं पूरी होने के बाद दूतावास फिर से खुल जाएगा। उन्होंने कहा कि आवश्यक प्रक्रियाओं को पूरा करने के बाद कुछ दिनों में दोहा में हमारे दूतावास को फिर से खोल दिया जाएगा। साथ ही सऊदी अरब कतर के साथ डिप्लोमेसी को भी बहाल करेगा। सऊदी के दो पवित्र मस्जिदों के कस्टोडियन किंग सलमान ने कुवैत के अमीर Sheikh Nawaf Al Ahmad Al Jaber Al Sabah से शेखा फादा जाबेर अल अहमद अल सबा के निधन पर शोक संवेदना जाहिर की है। अपने संदेश में किंग सलमान ने कहा है कि हमें इस बात का काफ़ी दुख है और दुख के साथ शेखा फादा की मौत की खबर मिली और हम आपके और मृतक के परिवार के प्रति गहरी संवेदना जताते हैं। क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने भी शेख फदहा की मृत्यु पर कुवैती अमीर शेख नवाब अल अहमद अल जबर अल सबा और उनके कुवैती समकक्ष शेख मिशाल अल अहमद अल जबर अल सबा को संवेदना के साथ अलग संदेश भेजे। अब बात मौसम के हाल की, तो कुवैत मौसम विभाग ने ठंड को लेकर बड़ी चेतावनी जारी की है। एनसीएम मोहम्मद करम ने कहा है कि अगले बुधवार तक खुले और रेगिस्तानी इलाकों में तापमान शून्य डिग्री और रिहायशी इलाकों में चार डिग्री सेल्सियस से नीचे आने की उम्मीद है। बुधवार शाम से अगले शनिवार तक कड़ाके की ठंड पड़ने वाली है।